एक्साइटेशन पे काम कर रहा था और इसमें क्या हो रहा था, ये reactive power सप्लाई कर रहा था, ठीक है। यानी कि जो मैग्नीट्यूड होगा वोल्टेज का ईजी, वो ज़्यादा होगा compare to the VT, terminal voltage of the bus bar, तभी तो ये reactive power जा रही है। तो मान के चलते हैं ये सिनारियो बना हुआ था और ऐसे केस में जो क्यू की डिमांड आ रही थी और जो क्यू सप्लाई हो रहा था वो बराबर थे, यानी Q supply equal to Q demand. तो जो भी हमारी डिमांड आ रही थी, पर्टिकुलरली डिमांड थी इतने के वी आर की reactive power चाहिए, वो अल्टरनेटर हमारी सप्लाई कर दे रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी। अब क्या होता है, ये हो गया स्टेडी स्टेट की अगर हम लोग बात कर लें। अब क्या होता है, जैसे ही क्या हुआ, reactive power reactive load increase हो गया, मतलब हम लोगों ने अगर एसी बहुत सारे बढ़ाए तो एसी ना केवल active power की डिमांड बढ़ाएगा बल्कि रिएक्टिव डिमांड भी बढ़ाएगा, क्योंकि कॉयल है, मोटर यूज हो रही है। तो ऐसे केस में क्या होगा, reactive power रिएक्टिव लोड बढ़ गया। अब देखो ध्यान से, अगर रिएक्टिव लोड बढ़ गया तो क्यू डिमांड बढ़ गई सप्लाई से। तो अब ऐसे केस में क्या होगा, ये यहाँ पे क्योंकि डिमांड ज़्यादा है, इसकी डिमांड ज़्यादा है और हम सप्लाई कम कर पा रहे हैं, तो अब क्या होगा, ऐसे केस में क्या होगा, इस सिचुएशन के अंदर वोल्टेज जो होगा वो कोलैप्स करने लगेगा। जैसा कि हम लोग power system में पढ़ा था, जब एक्टिव, जब पी डिमांड ज़्यादा हो जाती पी सप्लाई से तो फ्रिक्वेंसी कोलैप्स करने लगती है, है ना, जो कि इनटॉलरेबल है। तो ये सिचुएशन कभी हम लोग आने नहीं देते, कोशिश ये रहती है ऐसा कभी ना हो, क्योंकि फ्रिक्वेंसी अगर कोलैप्स करने लग गई तो समझ रहे हो सिस्टम खराब हो जाएगा पूरा। दूसरा क्या होता है, वोल्टेज, अगर reactive power की डिमांड जो है, क्यू की डिमांड वो बढ़ गई सप्लाई से, तो ऐसे केस में क्या होगा, वोल्टेज कोलैप्स कर जाएगा, ठीक है। तो वोल्टेज कोलैप्स करना भी बहुत खतरनाक है। हालांकि वोल्टेज कोलैप्स करना हमारे लिए एक कह सकते हो कि हम थोड़ी देर के लिए करने दे सकते हैं। आपने देखा होगा वोल्टेज फ्लक्चुएट होते रहते हैं घरों के अंदर, लाइट रात में डाउन हो जाती है, तो वोल्टेज का डिप होना, कोलैप्स करना, लैग करना या जो कम हो जाना, उतना हम लोग थोड़ा बहुत बर्दाश्त कर सकते हैं। एक तो ये एक अनडिजायरेबल सिचुएशन है, ये नहीं होना चाहिए, वरना अल्टरनेटर जो होते हैं वो आउट ऑफ सिंक्रोनिज्म चले जाएंगे। दूसरा, कभी ये नहीं होना चाहिए कि क्यू डिमांड जो है वो कम हो गई और क्यू सप्लाई बढ़ गई, ये भी अनअवॉइड, ये भी मतलब खतरनाक सिचुएशन है, जिसे हम लोग फेरांटी इफेक्ट कहते हैं। तो फेरांटी इफेक्ट भी खतरनाक है। क्यों खतरनाक है, लेक्चर मैंने बताया हुआ फेरांटी इफेक्ट की, जाके चेक करना, ब्रीफ में बता दे रहा हूँ। इससे क्या होगा, इंसुलेटर डैमेज हो जाएंगे, क्योंकि इंसुलेटर जो होते हैं कम वोल्टेज में ख़राब नहीं होते, ज़्यादा वोल्टेज जो है इंसुलेशन ख़राब कर देगा हमारी लाइन ट्रांसमिशन सिस्टम का। तो ये भी एक अनडिजायरेबल सिचुएशन है। तो इन सारी सिचुएशनों में एक बार को वोल्टेज कोलैप्स वाली जो बात है इसको हम लोग थोड़ा बहुत देख लेते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस सिचुएशन है। तो होता क्या है कि जैसी क्यू सप्लाई बढ़ेगी, कम होगी और डिमांड ज़्यादा होगी, जो कि बहुत ही कॉमन सिनारियो है, मैक्सिमम केसेस में ऐसा ही होता है। तो क्या होगा, ऐसे टाइम पे वोल्टेज कोलैप्स होने लगेगा, मतलब वोल्टेज डाउन होने लगेंगे। तो वोल्टेज जो डाउन होने लगे, अब इसको हमें रोकना है क्योंकि भाई ये भी अनडिजायरेबल है। एक अच्छा आइडियल power system कौन सा होगा, अच्छा बंदा जो कि वोल्टेज जिसके कांस्टेंट रहे। देखो मैंने आपको बताया था बहुत बार कि power system हम लोग बना ही क्यों रहे हैं, तो अल्टीमेट गोल क्या है power system का, तो गोल power system का ये है कि हम लोग एक आइडियल वोल्टेज सोर्स दे सकें अपने कंज्यूमर्स को।
है ना। आइडियल वोल्टेज सोर्स उनको बना, अपने जो power system है उसको एक आइडियल वोल्टेज सोर्स बना सके। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, ग्रिड को इंटरकनेक्शन करते रहते हैं ताकि इनफाइनाइट नंबर ऑफ अल्टरनेटर्स को हम कनेक्ट कर सकें। अब इनफाइनाइट अल्टरनेटर्स के कनेक्ट करने की बात क्यों करते हैं ग्रिड इंटीग्रेशन की, कई बार बताया है, क्योंकि आइडियल वोल्टेज सोर्स क्या होगा कि उस पर कितना भी लोड लगा लो वोल्टेज ना गिरे। और यही हम लोग कोशिश करते रहते हैं कि जो हमारे घरों में प्लग हैं उन पे दोनों प्लग, दो जो सॉकेट है उसमें जो दोनों टर्मिनल हैं उसके अक्रॉस 220 वोल्ट का हमें डिफरेंस मिलता रहे, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब क्योंकि क्यू सप्लाई कम है, डिमांड ज़्यादा है, तो वोल्टेज कोलैप्स कर जाएगा और ये हम नहीं चाहते। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसकी रिक्वायरमेंट के लिए हम लोग अल्टरनेटर से बात करेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक्साइटेशन को इंक्रीज करेंगे। मैंने बताया था reactive power जब भी इम्बैलेंस होगी तो इसको कौन पूरा करेगा, reactive power का सोर्स, और वो क्या है, डीसी एक्साइटेशन। समझ में आ रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक्साइटेशन इंक्रीज करेंगे, ओवर एक्साइट करेंगे। तो देखो यहाँ पे मैंने जो बनाया है ये हमने एक सर्टेन लेवल ऑफ एक्साइटेशन दिखाया है। अब देखो ओवर एक्साइट करोगे तो देख रहे हो यहाँ पे कितने सारे एक्साइटेशन, कितना फ्लक्स दिख रहा है। तो दिस वन, ये केवल एक रिप्रेजेंटेशन है, एक फिजिकल रिप्रेजेंटेशन है ओवर एक्साइटेड कंडीशन की। तो हम लोग क्या करेंगे, ओवर एक्साइटेशन मोड में ले आएंगे, ज़्यादा फ्लक्स बनाएंगे, ज़्यादा फ्लक्स बनेगा तो ज़्यादा reactive power जो होगी यहाँ पे आगे सप्लाई होगी। तो ऐसे केस में क्या होगा, मोर reactive power सप्लाई और Q supply equal to Q demand जो है, ये इक्वेशन हमारी रिस्टोर हो जाएगी, ठीक है। और जैसे ही रिस्टोर होगी हम लोग वापस से इसी स्टेडी स्टेट में पहुंच जाएंगे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रहा है। ऐसे ही इसका उल्टा भी है कि अगर मान के चलते हैं क्यू डिमांड कम हो गई, सप्लाई ज़्यादा हो गई, तो फरांटी इफेक्ट अगर होने लगा तो ऐसे केस में हम लोग क्या करेंगे, वोल्टेज जो होगा वो इम्बैलेंस हो जाएगा, वोल्टेज आपकी बढ़ जाएगा, यानी कि वोल्टेज, इसको हम कहेंगे वोल्टेज स्वेल की प्रॉब्लम आ जाएगी। स्वेल का मतलब सूजना, तो वोल्टेज बढ़ने लगेगा। उसके लिए क्या करेंगे, अल्टरनेटर से इस काम को कंट्रोल करने के लिए एक्साइटेशन को रिड्यूस करेंगे। एक्साइटेशन मतलब अंडर एक्साइटेशन ले जाओगे। और हम मुझे पत, मैंने आपको बताया कि कोई भी सिंक्रोनस मशीन जब अंडर एक्साइटेड होती है तो reactive power को एब्जॉर्ब करने लगती है, तो वही होगा। और हम लोग जो भी एक्स्ट्रा reactive power सिस्टम में होगी उसको हम एब्जॉर्ब कर लेंगे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये जो है चीज़ें जो होती हैं इस तरीके से वर्क करती हैं। हालांकि एक बात बता दूं, जनरेटर से reactive power control बहुत ही मतलब अच्छा आइडिया नहीं है, ठीक है। तो reactive power control अगर हमें करना है तो उसके लिए हम लोग कंपनसेशन डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हैं, कंपनसेशन डिवाइसेस। तो जनरली जो अल्टरनेटर होता है ना उसका इस्तेमाल हम लोग बहुत कम करते हैं। जितना मैंने पढ़ा है, मैंने बहुत कम देखा है कि अल्टरनेटर का इस्तेमाल हम लोग reactive power को कंपनसेट करने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। अगर कोई इंजीनियर है जो मेरे लेक्चर सुन रहा है और इस फील्ड में है तो वो अपनी सहमति दे कि अगर ऐसा होता है क्या, ठीक है। मैं जितना जानता हूँ कंपनसेशन डिवाइसेस के ऊपर हम लोग रिलाई करते हैं। फैक्ट्स डिवाइसेस आ गई हैं बढ़िया एकदम, है ना। तो फैक्ट डिवाइसेस के ऊपर हम लोग काम करते हैं। जाके लेक्चर चेकआउट करो, लेक्चर मैंने बनाया हुआ है फैक्ट डिवाइसेस क्या होती हैं, ठीक है। और power factor इंप्रूवमेंट डिवाइसेस के बारे में भी बताया हुआ है, वो सब चेक कर लेना, लेक्चर्स में पड़ा हुआ है। तो कंपनसेशन डिवाइसेस का हम लोग इस्तेमाल करते हैं ये reactive power को कंपनसेट करने के लिए।